प्यारे बच्चों, आओ एक कहानी सुनते हैं, जिसका नाम है शिकारी और कबूतर। एक बार कबूतरों का झुंड घर से खाने की तलाश में निकला। मीलों लंबी उड़ान के बाद वे सब थक गए थे। सभी कबूतरों को बरगद के पेड़ के नीचे चावल के दाने बिखरे दिखाई दिए। कबूतरों के राजा ने कहा, आओ दोस्तों, चावल खाएँ। वे सब मिलकर चावल खाने लगे। ज्यों ही वे चावल खाने लगे, एक बड़ा सा जाल ऊपर गिरा। सभी कबूतर उसमें फंस गए। अरे, हम तो पकड़े गए, राजा चिल्लाया। अब हम क्या करेंगे? अगले ही पल उन्होंने एक शिकारी को आता देखा। इससे पहले कि शिकारी हमें मार डाले, जल्द ही कुछ करना चाहिए, कबूतरों के राजा ने कहा। सभी कबूतर काफ़ी डरे हुए थे। कबूतरों का राजा बड़ा बुद्धिमान था। उसने अपना दिमाग ठंडा रखा। उसने कहा, मेरे पास एक उपाय है। हमें मिलकर काम करना चाहिए। हम इस जाल को एक साथ लेकर उड़ जाएँगे। याद रखो, हम सबको एक रहना चाहिए। हर कबूतर ने अपनी चोंच से जाल उठा लिया और इस तरह वे सब जाल लेकर उड़ गए। शिकारी पक्षियों को देखकर हैरान था, जो जाल को मुँह में दबाए उड़े जा रहे थे। वह काफ़ी दूर तक उनके पीछे भागा, लेकिन उन्हें पकड़ नहीं सका। वे पहाड़ियों और घाटियों के ऊपर से होते हुए एक नगर के पास पहुँचे। वहाँ कबूतर राजा के पुराने दोस्तों में से एक चूहा रहता था। कबूतर राजा ने कहा, यहाँ रहने वाला चूहा मेरा अच्छा दोस्त है। वह हमारी मदद अवश्य करेगा। राजा की आवाज़ सुनकर चूहा बिल से बाहर आ गया। कबूतरों के राजा ने चूहे से कहा कि वह जाल को दांतों से काट कर उन्हें आज़ाद कर दे। चूहा तेज़ी से जाल कुतरने लगा। सभी कबूतर एक एक करके आज़ाद होने लगे। वे सब आज़ाद होकर बहुत खुश हुए। उन सबने जान बचाने के लिए चूहे को धन्यवाद दिया और अपने घर की ओर उड़ गए। शिक्षा। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि यदि हम एक हों तो कोई भी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। एकता में ही शक्ति है, एकता में ही बल है। धन्यवाद।